Good evening to all of you. थोड़ी सी प्रॉब्लम हो गई भैया, थोड़ी सी क्लास लेट हो गई, तो फटाफट से सेशन को जल्दी से ज्वाइन कर लो और चलते हैं। आज जो है तीस क्वेश्चंस हैं आपके लिए और देखते हैं आज तीस क्वेश्चन में से सबसे ज़्यादा सही जवाब कौन देता है। ठीक है भाई, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, फटाफट से बताइए। आज कंप्यूटर की हमारी पहली क्लास है, तो तीस क्वेश्चंस में से मिनिमम आपके पच्चीस क्वेश्चंस ऑन एवरेज सही होने चाहिए। यदि ज़्यादा होते हैं तो काफ़ी अच्छी बात है। एक बार मुझे बता दो, वॉइस क्लियर आ रही है, कोई दिक्कत तो नहीं हो रही? कोई दिक्कत तो नहीं हो रही? चलो वॉइस भी क्लियर है, सब चीज़ क्लियर है, टाइम नहीं वेस्ट करते हैं, शुरू करते हैं क्लास को। बताइए सी ए डी का पूरा रूप बता दो या फिर फुल फॉर्म बता दो सी ए डी की। चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं। क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन तीस क्वेश्चन है, तीसों के तीस क्वेश्चन किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं भाई, किसी ना किसी एग्जाम में पूछे गए हैं। इसका मतलब ये है कि ये अब की बार भी पूछे जा सकते हैं भाई। तुम बार बताओ, जल्दी से बताओ भाई, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, सी ए डी का पूरा नाम बताइए भाई। सी ए डी का पूरा नाम बताओ भाई। चार ऑप्शंस हैं आपकी स्क्रीन पर। ये बनेगा कौन सिलेक्शन लेगा DELHI POLICE में, ऐसे है ना, कौन बनेगा करोड़पति में, इसी तरीके से है। पायल आज काफी टाइम बाद क्लास लेना है, क्या दिक्कत आ गई थी? चलो आपस में बात ना करें, जल्दी से क्वेश्चन का जवाब दें। बातें करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम है, इतना टाइम नहीं है आपके पास में, टाइम बहुत कम बचा हुआ है, मिनिमम थर्टी डेज बचे हुए हैं, तो इन्हें वेस्ट ना करें भैया। चलो तो पहले का ऑप्शन नंबर आपका डी हो जाएगा। कौन सा हो जाएगा? D, computer aided design. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड, इसकी PDF आपको मिल जाएगी, PDF भी ले लेना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, यूनिक ऑपरेटिंग सिस्टम भैया, यूनिक ऑपरेटिंग सिस्टम जो है किसका एक रूप है, आपको बताना है। यूनिट ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑफिस, अच्छा ऑफिस अभी ऑन हो गए। बताओ भैया, चार ऑप्शंस आपकी स्क्रीन पर हैं, option number A, B, C, किसी के जवाब नहीं आ रहे भाई, क्या दिक्कत है? आज कंप्यूटर पढ़ नहीं रहे हो क्या घर पे? क्लास नहीं चल रही है, इसका मतलब ये है कि आप पढ़ नहीं रहे हो, सारी चीज डिपेंड हो टीचर्स के ऊपर, सेल्फ स्टडी नहीं कर रहे हो आप, इसका मतलब ये है भाई जब आप क्वेश्चंस के जवाब नहीं दे पा रहे हो।
दिवेश बताओ भाई, जीतू बताओ। क्वेश्चन नंबर सेकंड आपकी स्क्रीन पर है, फटाफट से बताएंगे। जिसने इसका जवाब दे दिया क्वेश्चन नंबर थर्ड का जवाब देंगे। डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या है? डब्ल्यू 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 का पूरा नाम क्या है? आपको काफी सारी फुल फॉर्म याद करनी पड़ेंगी, इसका मतलब पूरे नाम को याद करना पड़ेगा। जब मैं लास्ट में सेशन को एंड करेंगे तो आपको डेली दस, डेली टेन आपको मैं बताऊंगा, आपको टेन डेली डेली याद करनी है, जिससे आपके पास लगभग तीस दिन है, तो जितनी भी फुल फॉर्म होती है टेन से हम मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ कम से कम हम याद कर लेंगे। दस तो हम डेली याद कर सकते हैं, तो तीन सौ हम डेली याद कर, तीन सौ जो है जब तक पेपर आएगा तब तक हम याद कर लेंगे, ठीक है। हाँ, डब्ल्यू डब्ल्यू का मतलब वर्ल्ड वाइड वेब, बहुत अच्छे भैया। दूसरे का भी तो बताओ, यूनिक ऑपरेटिंग सिस्टम को क्या बोलते हैं? यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम को हम क्या बोलते हैं? शिवानी राणा बी। चलो इसका हो जाएगा option number A, multi user operating system. Multi user operating system का मतलब हो गया, आप जानते हो मल्टी का मतलब होता है कि एक जो पॉइंट होता है, एक ही पॉइंट से हम बहुत ज्यादा काम कर सकते हैं, एक पॉइंट से काफी सारी लाइंस को हम जोड़ सकते हैं। जैसे एल ए एन का मतलब होता है लोकल एरिया नेटवर्क। इसमें क्या होता है, जैसे एक ये आपका कंप्यूटर है, इस कंप्यूटर में जो वायर, ये जो सपोज करो ये जो वायर है ना, एक ही सीपीयू, चलो यहाँ पे सीपीयू मान लेते हैं, एक कंप्यूटर के सीपीयू से हम एक दो तीन चार सीपीयू कंप्यूटर्स जो है वो और चला सकते हैं, यानी कि मल्टी यूजर हो गया है ना। ए बहुत अच्छे, बताओ तीसरे का जवाब बताएंगे सभी। अब क्वेश्चन नंबर थर्ड आपकी स्क्रीन पर, इंटरनेट के क्षेत्र में डब्ल्यू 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 का पूरा रूप क्या है? तीसरे का बी, वर्ल्ड वाइड वेब। बहुत अच्छे भैया अंकित भाई, बहुत बढ़िया। तो क्या है? ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपकी स्क्रीन पर है भैया, इसके दो ही ऑप्शंस हैं, तो दो में से एक है, फिफ्टी फिफ्टी दे दिया, कौन बनेगा करोड़पति में फिफ्टी फिफ्टी दे दिया आपको। तो यहाँ पे है कौन लेगा सिलेक्शन DELHI POLICE में, फिफ्टी फिफ्टी चांसेस आपको दे दिए हैं पहले से ही, कोई एक जवाब एकदम सही है, बताओ भैया कौन सा आप। प्रणाम भैया, राम राम भाई। इनमें से किसका उपयोग इंटरनेट से जानकारी, देखो इंटरनेट से जानकारी हम किस किस चीज से ले सकते हैं ये आपको बताना है। ये जो दो ऑप्शन दे रखे हैं ना, ये जो दो ऑप्शन दे रखे हैं, इन दोनों में से वो कौन सा ऑप्शन सही है जिससे हम इंटरनेट से जानकारी ले सकते हैं। जैसे मैं आपसे बोलने लगूं, आप सभी को कल करना है DELHI POLICE में जितने भी प्रीवियस ईयर में आए हुए क्वेश्चंस को, यानी कि क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करना है, तो आप इनमें से किस पर करोगे बताओ मुझे, किस पर करोगे? थोड़ी सी अकल भी लगा लेना तुक्का मारने के साथ साथ, ठीक है। रीजनिंग की क्लास आज नहीं होगी।
तुक्का मारने के साथ साथ छोटी सी अकल भी लगा लेना जो दे रखी है भगवान ने, है ना। बताओ, प्रैक्टिस सेशन चल रहा है ना, रीजनिंग की क्लास तो खत्म हो चुकी है अब तो सारी। पायल अब तीन चार क्लास में लास्ट की में थे नहीं, जहां तक मुझे याद है। बताओ, देखो ऑपरेटिंग सिस्टम, ऑपरेटिंग सिस्टम में तो कोई ऐसा कोई आपको नाम से ही जान लो कि ऑपरेटिंग सिस्टम में कभी भी हम कुछ सर्चिंग नहीं कर सकते हैं। Operating system just like a computer, आप इनपुट देते हो वो आपको आउटपुट देता है, ये एक प्रोसेसर होता है, ठीक है मेरे भाई। हाँ, तो वेब ब्राउजर की मैं याद बात करता हूं तो इसमें हम क्या है सर्च कर सकते हैं। आप इसके मुझे कोई एक दो एग्जाम्पल बता सकते हो? आप मुझे इसके एक दो एग्जाम्पल बता सकते हो? बताओ, एक दो एग्जाम्पल मुझे बता दो फटाफट से, एग्जाम्पल बता दो फटाफट से, एग्जाम्पल बताओ भैया एक आध। हाँ, ब्लड रिलेशन बचा हुआ है, अच्छा चलो इसे भी कंप्लीट करा देंगे। गूगल और एक हो गया, मैंने पूछे दो एग्जाम्पल, मिनिमम दो एग्जाम्पल बताने हैं, ज्यादा से ज्यादा कितने भी एग्जाम्पल दे सकते हो। हाँ, गूगल हो गया, क्रोम हो गया, याहू हो गया, हाँ भैया, तो इसी तरीके के एग्जाम एग्जाम्पल आप याद कर लेना। और हाँ, तो आपका एक एग्जाम्पल हो गया गूगल, ठीक है, एक हो गया आपका क्रोम, एक हो गया आपका याहू। इस तरीके से आपको चार पांच एग्जाम्पल याद कर लेना। अच्छा, यूसी ब्राउजर तो बंद हो गया क्योंकि चाइ वहां का था, चाइना का था, वो बंद करवा दिया मोदी जी ने, है ना। चलो बताओ, पिक्चर फाइल, आप अपनी फोटो वगैरह क्लिक करते होगे अपने फोन में, है ना, फोन में फोटो वगैरह क्लिक करते होगे, तो बताना है निम्नलिखित में से कौन सी पिक्चर फाइल का विस्तार नहीं है। क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना, एक तो होता है है और एक होता है नहीं है, तो आपको इसमें बताना है नहीं है, किस किस चीज में पिक्चर नहीं बन सकती है ये आपको बताना है। और तीन ऑप्शन इसमें से ऐसे हैं कि भैया पिक्चर बन सकती है, उसमें उसमें पिक्चर बन सकती है। यदि आपको कंप्यूटर के 10 में से 10 क्वेश्चन को सही करना है तो भैया क्लास को कंप्यूटर की डेली ले लेना, ठीक है। हाँ, जब भी क्लास हो तभी आ जाना। पिछले साल के ही सारे क्वेश्चन हैं जो सीजीएल वगैरह में सेलेक्ट हुए हुए हैं, ठीक है। बताओ भैया, डी, पांचवे का डी, दिवेश पांचवे का डी, हाँ जी, तो कौन सा ऑप्शन हो जाएगा आपका? सभी का है पांचवे का D, M D B. M D B जो है डॉट एम डी बी, इसमें हम पिक्चर क्वालिटी नहीं हो सकती। देखो आप इसमें ले सकते हो, जे पी ई जी में ले सकते हो, आपके फोन के जो फोटोज जो PDF वगैरह होती है ना, उन PDF को जब आप फोटो में ट्रांसफर करोगे तो वो किस में ट्रांसफर होंगी, वहां पे ऑप्शन आएगा आप कर लो जेपीईजी में, तो वहां से आप जेपीई में कर सकते हो। उसके बाद यदि मैं बात करूं जीआईएफ की, तो जीआईएफ में क्या है, आपने देखा होगा कि जो छोटी सी फोटो क्लिक होते हैं लेकिन उनमें कुछ मोशंस लग जाते हैं, जिससे कि वो ऐसा लगता है कि हाँ जैसे लाइव चल रही हो एक तरीके से। आपने देखा वो नवरात्रि वगैरह में आपने देखा होगा भगवान जी इधर से उधर जाते रहते थे, वो फोटो में ही इधर से उधर घूमते रहते थे ना वो, तो वो सब इसी की देन है। ठीक है, बताओ बिट्स बतानी है एक निब्बल में, जीतू भाटी बी, एक निब्बल में बिट्स बतानी है किसके बराबर होती है, बताओ। चार के, आठ के, सोलह के, बत्तीस के। चार ऑप्शंस हैं, एक ही आपका जवाब है, क्योंकि हर क्वेश्चन के जो चार ऑप्शंस होते हैं एक ही जवाब होता है, और तो सारे आपको नेगेटिव मार्किंग के लिए दिए जाते हैं तीन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन दिया जाता है पॉजिटिव के लिए, और बच्चा सबसे ज्यादा नेगेटिव करके आता है क्योंकि ज्यादा ऑप्शन किसके दिखते हैं, नेगेटिव के। पायल बी बहुत बढ़िया, पूजा नागर आठ का, बहुत अच्छे। फटाफट से एक बार सेशन को लाइक कर दो जिसने अभी तक लाइक नहीं किया है। यदि कोई नया विद्यार्थी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि सभी क्लासेस आपको इसी प्लेटफॉर्म पर मिलने वाली हैं, वो भी मुफ्त में। बहुत अच्छे, तो देखो किसके बराबर होती है, एट। पूनम करदन आपका तो डेली का ही यही इशू है, नेट नहीं आ रहा, हमारा तो है ही है, आपका भी साथ में है ना, नेट खर्च कर लेते हो ना आप पूरे दिन वीडियो देख देख के। बताओ आपका ऑप्शन हो जाएगा चार, कितने बिट्स के बराबर होती है, चार के बराबर होती है, चार बिट्स के बराबर होती है। अगला question H T M L, H T M L में जो टैग होते हैं, कीवर्ड, जैसे मैं आपको यू आर एल की बात करता हूं, एक एग्जांपल ले लेता हूं किस तरीके से समझ में आएगा, वरना आपको समझ में नहीं आएगा, क्योंकि टैग्स की बात करिए। यूआरएल में क्या होता है आप देखोगे, या तो यूट्यूब पर देख लो कहीं भी, या फिर आप क्रोम पर जाके देख लो, सबसे ऊपर एक लाइन आती है ना जहां पे आप सर्च करते हो, जहां पर आप सर्च करते हो, जैसे आपने सर्च करने में लिखा Star Academy dadri, आप Star Academy dadri को सर्च करने के बाद में आपने सर्च करा, सबसे ऊपर एक लाइन खुली होती है, सबसे ऊपर एक लाइन आती है, वहां पर उल्टा सीधा दे रखा होता है, जैसे B C C K M dot C K इस तरीके से। तो ये जो यूआरएल है ये एच टी टी एस करके होता है, एच टी टी एस करके होता है। इसी तरीके से ये H T M L, H T M L का एक कोड होता है, वो बताओ क्या होता है। गुड नाइट बाय। हमारी नेट दिक्कत आ रही है हमारे नेट में क्या?
हमारी तरफ से तो ओके है, यदि आपको प्रॉब्लम लग रही है तो आप एक काम करो कल देख लेना, ठीक है, जाओ सो जाओ। तो देखो कोष्टक का जो प्रयोग है वो भी नहीं किया जाता, वर्ग का प्रयोग भी नहीं किया जाता। आपको जो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा एकदम सही हो जाएगा। कोणीय कोष्टक का इसमें इस्तेमाल किया जाता है, इस तरीके से चिन्ह लगे होते हैं, यहाँ पर लिखा होता है एच टी एम एल। अब आप कहोगे कि भैया इसको देखने को कहाँ मिलेगा, एक काम करना अपने अपने लैपटॉप को खोलना, उसके बाद में आप एच टी एम एल की कोडिंग करना शुरू कर देना, या फिर नेट पर सर्च कर लेना एच टी एम एल कोडिंग। बढ़िया चल रही है हमारी तो, हाँ भाई बढ़िया चल रही है, टॉप चल रही है, टॉप। चलो बताओ अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, वह प्रिंटर जो एक समय में एक से ज्यादा अक्षर नहीं छाप सकता। पुराने जमाने के प्रिंटर है ना भाई, इसलिए एक समय में एक ही चीज छापे रहे ये। जैसे अब बताया जाता है कि एक चीज पर फोकस कर लो मेरे भाई, सब चीज की तरफ ना दौड़ो। बताओ कौन सा प्रिंटर है ऐसा जो एक समय में एक से ज्यादा अक्षर नहीं छाप सकता था? बी एस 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 सी दो टेन प्लस टू दो हज़ार तेरह में आया हुआ क्वेश्चन है भाई। देखते हैं कितने विद्यार्थी सही, अपना अपना स्कोर कार्ड भी लिखते हैं ना अपनी कॉपी में, कितने नंबर आ रहे हैं आपके, कम से कम तीस क्वेश्चंस होंगे। बताओ तो भैया वो कौन सा प्रिंटर है, कौन सा प्रिंटर है? Dot matrix B. Arun Dhama बहुत अच्छे, पूजा भाटी बहुत बढ़िया, दिवेश शंकर बहुत अच्छे। कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पर आते हैं, निजी कंप्यूटर यानी कि पर्सनल कंप्यूटर यानी कि पीसी, ठीक है, निजी कंप्यूटर से उत्पन्न कचरे को क्या कहते हैं? कचरे का मतलब कूड़े वाला कचरा नहीं है, कूड़े वाला कचरा नहीं है, कचरे का मतलब है रिसाइकिल बिन में, जैसे आप कुछ चीज डिलीट कर देते हो वो कब कहाँ पहुंच जाती है, रिसाइकिल बिन में पहुंच जाती है ना, इसी प्रकार से बताना है। पर्सनल कंप्यूटर में उत्पन्न कचरे को क्या कहते हैं, बता दो भैया क्या कहते हैं रे? पूजा नागर बी, कंप्यूटर कचरा, मतलब कंप्यूटर कचरा बना दिया, बहुत बढ़िया करा तुमने, कंप्यूटर कचरा बना दिया। तो आज ही नेटवर्क प्रॉब्लम होगी क्या भैया? पता नहीं, आज होगी, कल भी होगी, परसों भी होगी, जब जब होगी, जब जब आपका पढ़ने का पूरी तरीके से मन होगा तब तब ये प्रॉब्लम होंगी, लेकिन आप इन प्रॉब्लम को फेस नहीं करोगे और सो जाओगे चद्दर ओढ़ के। बताओ ऑप्शन नंबर सी, ई कचरा।
कौन सा हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पर्सनल कंप्यूटर में जो उत्पन्न कचरे हैं उन्हें क्या बोलते हैं हम? ई कचरे बोलते हैं। डीवीडी भैया सबके घर में यूज होती है डीवीडी, बहुत सारी मूवी देखते थे पहले, अब तो नहीं देखते हो, अब तो तुम मेमोरी कार्ड वगैरह पेन ड्राइव वगैरह लगा लेते हो ना, अब तो तुम डिजिटल बन गए हो। अर्चित कुमार डी, बहुत बढ़िया अर्चित, अब तो तुम डिजिटल बन गए हो। जब तुम डिजिटल नहीं थे उससे पहले आप क्या करते थे, अपने टीवी के ऊपर एक डीवीडी रख लेते थे। उस डीवीडी की फुल फॉर्म बताओ, डीवीडी की फुल फॉर्म क्या होती है, पूरा नाम क्या होता है डीवीडी का, बताओ भैया। डीवीडी का पूरा नाम बताओ, जो बताएगा, जो बताएगा उसे आता होगा। सी बहुत बढ़िया Pooja C, digital video disc, अच्छा जी। और बताओ जी, C option number C D, चलो डी वाले भी हैं, इनमें से कोई नहीं। अच्छा डी का मतलब इनमें से कोई नहीं, भैया ये एमटीएस में आया हुआ है, ध्यान से देख लो इसे, एमटीएस 2013 में क्वेश्चन आया हुआ है, तो गलत मत दो, सही से दे दो। तो डीवीडी की फुल फॉर्म क्या होती है? Digital video disc. C option जितने भी साथियों ने दिया सभी का सही है। याचना नागर बहुत अच्छे, जीतू बहुत बढ़िया भाई, अरुण बहुत अच्छे, लोकेंद्र कुमार हंड्रेड परसेंट, ठीक है जी, हंड्रेड परसेंट है जी। आगे आ जाओ। एम एस डॉस में प्राइमरी फाइल के नाम में कितने अक्षर हो सकते हैं? कितने अक्षर हो सकते हैं बताओ, कितने वर्ड हो सकते हैं किसमें? एम एस डोस में। एक एम एस की यदि मैं एम एस का जो चैप्टर है ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है। एम एस वाला जो चैप्टर है ये बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है भाई, इसे इसे हल्के में मत लेना, इसे हल्के में मत लेना। M S DOS, M S PowerPoint, M S Word, M S Excel, ये सभी इसी में आ जाते हैं। तो एम एस का जो पॉइंट चैप्टर जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, आपको पढ़ना होगा कि कितनी उसमें स्पीड, आपने देखा होगा कि जो हम एम एस एक्सेल जो बनाते हैं उसमें कुछ स्प्रेड शीट्स बनती हैं, उनकी रो और number of rows, number of columns कितनी कितनी रहती हैं। तो इन सभी के क्वेश्चंस मैं आपको करा दूंगा, आपको चिंता करने की कोई आवश्यकता नहीं है, बस डेली क्लास में आ जाना, ठीक है भैया। बताओ एम एस डॉस में प्राइमरी फाइल के नाम में कितने अक्षर हो सकते हैं बताइए। लोकेंद्र कुमार सी, जीतू भाटी डी, बताओ। और पहली फाइल में कितने अक्षर तक का विस्तार कर सकते हैं बताओ। ये तो हो गया नाम से कितने अक्षर हो सकते हैं, है ना। और मिनिमम जो मैं बात करूं मिनिमम विस्तार की, कि हम एक फाइल में, प्रथम फाइल में जो पहली फाइल होती है उसमें मिनिमम कितने रख सकते हैं, इसका तो ऑप्शन हो जाएगा आपका एट, ऑप्शन हो जाएगा एट एकदम सही है, इसका जवाब एट एकदम सही हो जाएगा। लेकिन यदि मैं बात करूं एक प्राइमरी फाइल में कितने हम रख सकते हैं अक्षर्स को, कितने अक्षर्स को रख सकते हैं, बारह नहीं है, बारह नहीं है भाई, कितने रख सकते हैं? तो हम तीन रख सकते हैं। कितने? तीन हम रख सकते हैं मेरे भाई, तीन अक्षर तक का विस्तार प्राथमिक फाइल में कर सकते हैं। ठीक है, चलो यूएसबी, यूएसबी भाई इसे तो सभी जानते होंगे। नेक्स्ट क्लास होगी क्या? आज नहीं होगी पूनम, क्योंकि आपका नेट इशू कर रहा है ना, दिक्कत कर रहा है ना, आपका नेट खत्म होने वाला होगा, इसलिए आज आपके चक्कर में क्लास नहीं ले रहे। कल एकदम नेट बचा लेना, कल क्लास अवश्य होगी। ठीक है, कल क्लास अवश्य होगी। बताओ यूएसबी क्या है? यूएस सर जी यूएसबी होती है एक कंप्यूटर, कंप्यूटर में इधर कोने में बटन से दिए होते हैं, पोर्टल दिए होते हैं, उसमें हम अपने यूएसबी को कनेक्ट कर लेते हैं, माउस को भी कर लेते हैं, कीबोर्ड को भी कर लेते हैं, है ना, ऐसे ऐसे कनेक्ट कर लेते हैं। लेकिन बेटा उसकी फुल फॉर्म क्या होती है बताओ, बताओ भैया, बताओ। चलो यूएसबी की फुल फॉर्म क्या होती है? यूएसबी का मतलब तो जानते हो ना, फुल फॉर्म से ही मतलब मत रखो, इसका काम भी जान लो। चलो इसका, इसे मुझे एक यूज बता दो। चलो यूएसबी का एक यूज बता दो। यूएसबी का यूज, यदि मैं एक यूज की बात करता हूं तो एक यूज बता दो मुझे यूएसबी का। यूनिवर्सल रियल बस, बहुत अच्छे। बताओ यूनिवर्सल की फुल फॉर्म बताइए। तो यूनिवर्सल एक क्या है? हाँ इसकी फुल फॉर्म सही है, यूनिवर्सल सीरियल बस। अच्छा जी पूनम करदम, बहुत बढ़िया। बताइए और ये किस प्रकार चीज में यूज होता है, आपको ये भी बताना है, किस प्रकार से यूज किया जाता है, और एक इसका यूज भी बताना है। तो इसकी फुल फॉर्म होती है दोस्तों यूनिवर्सल सीरियल बस। क्या होती है? यूनिवर्सल सीरियल बस इसकी फुल फॉर्म होती है। ये क्या काम करता है? कनेक्टर्स होता है। ये एक कनेक्टर का काम करता है। किसका काम करता है? ये कनेक्टर का काम करता है, जो कनेक्ट करता है। किस चीज को कनेक्ट करता है? आपके लैपटॉप को, आपके लैपटॉप को किसी भी दूसरे डिवाइस से कनेक्ट करता है। जैसे माउस हो गया मेरे भाई, आपका कोई भी कीबोर्ड हो गया, ये उस तरीके से क्या करता है? कनेक्ट करता है। ठीक है, बताओ कोई दिक्कत इसमें? उसके बाद यूएसबी की बात करता हूं। इसके अंदर जिस तरीके से बिजली में आपने देखे होंगे एक पॉजिटिव चार्ज होता है, इस नेगेटिव चार्ज होता है, इसी तरीके से इसके अंदर भी प्लग्स होते हैं जो चार प्रकार के पाए जाते हैं। पहला होता है आपका जिसमें पांच वोल्टेज तक करंट वगैरह, और दूसरा होता है डाटा नेगेटिव का, एक होता है डाटा पॉजिटिव का, एक होता है आपका ग्राउंड का। तो चार पोर्टल आपको देखने को मिलेंगे किसी भी। हाँ जी बहुत अच्छे।
यदि मैं इसकी रिलीज की बात करता हूं कि इसका रिलीज कब हुआ था, यानी कि इसकी उत्पन्न जो कब हुई थी, सन बतानी है आपको इसकी, जैसे बताते हैं ना सन बतानी है आपको कि इसका विस्तार कब हो गया था, यूनिवर्सल सीरियल बस का विस्तार कब हो गया था, बताओ कब हुआ था? उन्नीस सौ छियानवे में हो गया था। कब हो गया था? रिलीज इन उन्नीस सौ छियानवे में इसका विस्तार हो गया था। ठीक है, चलें अगले क्वेश्चन की तरफ। बात समझ में आ गई यूएसबी की पूरी, यूएसबी के बारे में पूरी जानकारी लेनी है, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है, इसका ऑप्शन तो बता दूं, ऑप्शन नंबर सी। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं। हाँ, यूएसबी कनेक्ट करता है आपके लैपटॉप से दूसरे आइटम्स को, कीबोर्ड हो गया, माउस हो गया आपका, कुछ भी हो सकता है। एक ब्राउजर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर, एक ब्राउजर किस प्र-, इसमें भी दो ही ऑप्शन है, एक ऑप्शन आपका, दोनों ही ऑप्शन आपके गलत हैं, आपको बताना है अपने हिसाब से। चार ऑप्शन थे इसके, दो ही दे रखे हैं, हो सकता है दो में से कोई हो। आप सी ऑप्शन लिख लो, इनमें से कोई नहीं, ये तो एकदम सही है, इनमें से कोई नहीं। तीन ऑप्शन में से आप जवाब देंगे सुबह शाम। बताओ भैया, एक ब्राउजर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है? आप सभी जानते होंगे इस चीज को। ब्राउजर किस प्रकार का सॉफ्टवेयर है, जल्दी से बताओ भैया, जल्दी से बताओ। कहाँ गए सब? अरे खाना खाने चले गए क्या? जवाब नहीं आ रहे, जल्दी से बताओ भाई। एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तो है, लेकिन एक जो ब्राउजर है, मैंने अभी ऊपर आपको बताया था कि ये जो ब्राउजर है ये एक सर्च इंजन है, सर्च इंजन है। इसमें हम क्या काम करते हैं, सर्च करते हैं। हाँ जी हसन, एकदम बढ़िया भैया। ये एक सर्च इंजन है जहां पे हम सर्च कर सकते हैं, कुछ भी सर्च कर सकते हैं। एग्जाम्पल में गूगल ले लो, हाँ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है ये, ठीक है। तो इसका ऑप्शन हो जाएगा, अ, इनमें से कोई नहीं, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका ऑप्शन। चलो देखो, एमएस की फैमिली एक और आ गई एमएस वर्ड के नाम से। अभी तो आई थी एमएस डॉस के नाम से, अब आ गई एमएस वर्ड के नाम से। एमएस वर्ड में रिप्लेस, यानी कि जैसे आपको यहां पे नंबर देता हूं A B C D E F G, आपको इसमें से एक क्या ले लेते हैं, ए मैं एक बार और ले लेता हूं, एफ ले लेता हूं, ए ले लेता हूं और एफ ले लेता हूं, ए ले लेता हूं। अब मुझे ए की जगह क्या रिप्लेस करना है, सी रिप्लेस करना है। मुझे ए की जगह सी रिप्लेस करना है, तो बताओ कैसे करूंगा मैं। जिस जिसने बेसिक वगैरह कंप्यूटर का करा होगा ना, वो सब लोग जानते होंगे किस तरीके से हम रिप्लेस करते हैं। पहले फाइल पर जा, पहले हम क्या करते हैं, एमएस वर्ड को खोलते हैं। एमएस वर्ड को डायरेक्ट खोलने का ट्रिक वो बता दो, क्या नाम है उसे, क्या कहते हैं जब डायरेक्ट खोलते हैं तो?
शॉर्टकट, शॉर्टकट बता दो एक। जैसे पेस्ट करने का शॉर्टकट क्या होता है बताना, पेस्ट करने का शॉर्टकट बताओ, शॉर्टकट की बताओ पेस्ट करने की, शॉर्टकट की बताओ सबसे पहले पेस्ट करने की शॉर्टकट की बताओ। हाँ बहुत अच्छे, पेस्ट करने की जो शॉर्टकट की होती है वो होती है कंट्रोल में प्लस कर दो वी के साथ में, कंट्रोल को वी के साथ में, पी नहीं सुमित, पी नहीं, ये तो प्रिंट हो गया। कंट्रोल प्लस पी दबा देंगे तो फिर तो भैया प्रिंट हो जाएगा, कंट्रोल प्लस वी होता है। हाँ हम आपको कमांड भी लिखवा देंगे इंपॉर्टेंट सी। कंट्रोल प्लस वी करोगे तो वो पेस्ट हो जाएगा। इसी तरीके से आप रिप्लेस के लिए भी कर सकते हो कमांड को यूज, लेकिन मैं आपको बेसिकली बता दूं कि आप ये जो चार ऑप्शन दिख रहे हैं ना आपको, इनमें से किस ऑप्शन पर सबसे पहले क्लिक करोगे। कंट्रोल सी कॉपी, मेरे जीरो <laughs> बहुत बढ़िया पूनम करता हूं। चलो चार ऑप्शन बताइए तो आपका जवाब क्या हो जाएगा इसमें, ऑप्शन नंबर डी। सबसे पहले हम एडिट के बटन पर, आपको सबसे पहले क्या है, इसको खोलना है। इसको खोलने की आपको बता दूं, आप सर्च में जाना और वहां पे डाल देना win word, W O R D, win word, तो आपका सीधा खुल के आ जाएगा एम एस वर्ड। ठीक है, वहां पे जाके आप अपनी कोई भी PDF होगी उस PDF को वहां पे ले लेना। लेने के बाद में आपको क्या करना है, एडिट पे जाना है। एडिट के बाद में रिप्लेस का बटन आएगा। भैया ऐसे पूछेगा वो सबसे पहले कहाँ पे जाना पड़ेगा, जैसे ही क्वेश्चन आया ना ऐसे ही आएगा। ठीक है, फिर आपको रिप्लेस पे जाना है। रिप्लेस से जो बटन जो चेंज करना है आपको, जैसे मुझे ए चेंज करना है तो मैं ए से चेंज कर दूंगा। ठीक है जी, और बताओ आगे चले। चलो तो सीपीयू आपका भाग्य विधाता, आपका भाग्य विधाता आ चुका है आपकी स्क्रीन पर। हसन खान को सारी याद है भाई साहब, मुझे तो लिखवाने की जरूरत भी ना पड़ रही। कॉपी कर लो जल्दी जल्दी, जल्दी जल्दी कॉपी कर लो। हाँ बताओ, सीपीयू तो ऐसे जानते होंगे, जो सीपीयू सुनते ही बता देंगे, क्वेश्चन भी ना पढ़ेंगे सीपीयू में पूछा क्या, लेकिन बता देंगे। क्वेश्चन है सीपीयू सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, हाँ ये तो इसकी हो गई फुल फॉर्म हो गई, इसका पूरा नाम हो गया। सीपीयू का पूरा नाम क्या हो गया, सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, इसका पूरा नाम हो गया। ब्रेन ऑफ कंप्यूटर, दिवेश सेंगर, बहुत बढ़िया। इस तरीके से भैया ये क्वेश्चन तो सबको दिख रहा है यार, इससे कुछ अलग लाओ ना। सीपीयू को हम और किस तरीके से, जैसे इसने बताया मुझे कि हम कंप्यूटर का ब्रेन भी कहते हैं सीपीयू को। अब आप मुझे एक चीज बताएंगे, एक चीज बताएंगे मुझे, मिनी ऑफ कंप्यूटर, हाँ छोटा कंप्यूटर बोल सकते हैं। आप मुझे एक बताइए, ये हमारे पास एक कंप्यूटर है, कीबोर्ड भी है, माउस भी है, हर चीज है मेरे पास में, बट सीपीयू नहीं है मेरे पास में, और लाइट भी टॉप आ रही है, कोई दिक्कत वाली बात ना आ रही। क्या मैं इसका यूज कर पाऊंगा?
क्या मैं इसका यूज कर पाऊंगा? हाँ, ये चीज बताया करो। जैसे बताया कि सीपीयू जो है ना, ये एक इनपुट डिवाइस भी है, इसकी जो फुल फॉर्म होती है वो सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट होती है, इसको हम कंप्यूटर का दिमाग भी बोलते हैं, इसको हम मिनी कंप्यूटर भी बोलते हैं। सर यदि सीपीयू नहीं होगा तो हम कंप्यूटर का यूज भी नहीं कर पाएंगे। तो भैया इतने सारे क्वेश्चन बन गए ना, ऐसे दिमाग लगाओगे तो काम चलेगा। ठीक है, चलो आ जाओ, इनपुट आउटपुट भी बता देंगे। चलो निम्नलिखित में से बताओ। अगला क्वेश्चन अरुण नहीं, नो जीतू क्या, चलो भैया अगला क्वेश्चन पे आ जाओ, छोड़ो सब बात, अगले क्वेश्चन पे आ जाओ। इंपैक्ट प्रिंटर, इनमें से कौन सा इंपैक्ट प्रिंटर है? इंपैक्ट प्रिंटर बताओ भैया। इंपैक्ट प्रिंटर, लेजर प्रिंटर, देखो एक होता है इंपैक्ट प्रिंटर, एक हाँ लेजर प्रिंटर, बहुत अच्छे। और बताओ, और बताओ फटाफट से। इंपैक्ट प्रिंटर का बताऊं एक चीज, देखो आपने आप प्रिंटर देखोगे बहुत सारे, इंपैक्ट प्रिंटर में एक जब आप किसी की प्रिंटिंग करोगे ना तो वो एक लाइन सी आती है, एक रस्सी सी आती है इस तरीके की। अपने अपने जब आप फोटो स्टेट करवाने जाओ या कुछ करवाने जाओ ना, उसकी कॉपी वगैरह जेरोक्स वगैरह करवाने जाओ तो देखना जब वो प्रिंटर के ऊपर के शीशे को ऊपर कर देते हैं ना, वहां पे या तो एक रबर बनी हुई आती है, एक लाइनिंग बनी हुई आती है, वो लाइनिंग क्या करती है ऊपर से लेकर नीचे तक राउंड मारती है। लेजर प्रिंटर में क्या होता है, आपको लाइट जलती हुई दिखाई देगी कि वो लेजर, लेजर प्रिंटर में लाइट जाएगी, इस तरीके से आपके लाइट स्कैन कर लेती है। तो ये स्कैनिंग का अलग अलग पार्ट होते हैं, ठीक है। तो आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा इसका बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन पर आ जाते हैं, इनमें से कौन सा अलग है? भैया चार दे रखे हैं आपकी स्क्रीन पर, चार, चार में से कोई एक ऐसा है जो भिन्न है, अलग है, डिफरेंस है। बताओ भैया कौन सा है? फटाफट से लाइक कर दो यार, जिसने लाइक नहीं किया, मतलब मैं बोलता नहीं हूं तो लाइक भी नहीं करते, बहुत बढ़िया भाई। और नए विद्यार्थी यदि हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। भाई आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, सभी एक बार वीडियो को अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर जैसे फोटो डालते हो ना, ऐसे डाल ले करो एक बार, दिन में एक बार तो डाल ही ले करो सोशल मीडिया पर, ठीक है भाई। मेरी वीडियो पीछे क्यों चल रही है? तुम्हारा नेटवर्क इशू हो रहा है इसलिए तुम्हारी वीडियो पीछे चल रही है और हमें पता नहीं है, और आप देख लो एक बार चेक करके, ठीक है। बताओ माइक्रोवेव ऑप्शन, ज्यादातर आंसर्स आ रहे हैं आपके माइक्रोवेव के, है ना। देखो हाँ मैं आपको बता देता हूं, वेब को ट्रांसफर करने के लिए, मेरा वेब का मतलब हो गया वेब, डब्ल्यू ई बी वेब का मतलब हो गया आपका नेट से, सर्च से, ठीक है। ये एक ऐसा है जो वायर के थ्रू वेब को ट्रांसफर करते हैं, ये भी एक ऐसा है जो वायर के थ्रू वेब को ट्रांसफर करते हैं, ये भी भैया ऐसे ही हैं। लेकिन जो माइक्रोवेव है ये ऐसे नहीं है, ये आप वायरलेस हैं, ये नए जनरेशन के हैं, ये नई जनरेशन के, ये वायरलेस में भी जैसे माउस आते हैं ना, वायरलेस माउस, उसमें आपको तार लगाने की जरूरत नहीं पड़ती, तो ये कुछ उसी प्रकार से हैं। माइक्रोवेव को हम बिना वायरलेस से हम नेट चला सकते हैं, जैसे वाईफाई वगैरह चलाते हैं, इस तरीके से हम वेब का यूज कर सकते हैं, ठीक है। चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। डिजिटल सर्किट, डिजिटल सर्किट देखो डीसी, डीसी डिजिटल सर्किट द्वारा किस प्रकार की सूचना प्रणाली को मान्यता मिलेगी? बताओ किस प्रकार के प्रणाली को मान्यता मिलेगी? जल्दी से बताएंगे, फटाफट से बताएंगे, सभी साथी बताएंगे, बता दो बता दो जल्दी बता दो। पूजा भी बताएंगे, हसन भी बताएंगे, जीतू भी बताएंगे, भैया दिवेश तो बताएगा ही बताएगा भाई, और अरुण, अरुण तो सबसे पहले बताएगा भाई। बताओ जल्दी से। डी, हाँ बहुत अच्छे बहुत अच्छे, और बताओ और बताओ। रंगीता पांडे बहुत बढ़िया, याचना नागर डी बहुत अच्छे। डिजिटल सर्किट ये दोनों प्रणाली में यूज होता है। कौन कौन सी? बाइनरी। भैया बाइनरी से मुझे याद आ गया, बाइनरी से मुझे एक क्वेश्चन याद आ गया कि एग्जाम में एक बाइनरी जरूर पूछा जाएगा। आप मुझे ये बता दो बाइनरी में कौन कौन से नंबर यूज होते हैं। सबसे पहले मुझे ये बता दो, बाइनरी जब दिखाई देगा तो थोड़ी सी बात कर लेते हैं इसके बारे में, ज्यादा बात करेंगे जब इसका क्वेश्चन आएगा, ठीक है। बताओ बाइनरी में कौन कौन से नंबर दिखाई देते हैं, और एक क्वेश्चन इसमें से आना ही आना, बाइनरी के आपको नंबर बताने पड़ेंगे कितने होते हैं। हाँ बाइनरी में हमको केवल क्या दिखाई देता है, या तो जीरो इसका नंबर होगा या इसका नंबर, अ, वन होगा, जीरो होगा या फिर वन होगा। एक इसी तरीके से, हाँ एक होता है ये हेक्साडेसिमल। ये दो प्रणाली ऐसी होती हैं जिनको बी और सी आपका आंसर हो जाएगा, जिसको मान्यता मिलेगी, ठीक है, सही है भैया। जिसका भी ऑप्शन भैया दो ऐसा मत करो, मतलब दो का मतलब जीरो वन टू ऐसा नहीं, एक और जीरो और वन को मिलाकर सर जी दो हो गए, ऐसे तो दो है, अन्यथा इसका आंसर जो है वो है जीरो और वन, केवल दो ही नंबर है ये बाइनरी वाले जो। शीतल कुमारी डी, शीतल लेट हो गए। निम्नलिखित में से कौन 9.9 मिलियन के साथ बाजार हिस्सेदारी, यानी कि आप एक बात कह सकते हो कि जितने भी ये चल रहे हैं ना बाजारी हिस्सेदार, मार्केट जो प्लेस है हमारा, ये सब क्या है, एक इंटरनेट के ब्राउजर के वो हैं। इसमें सबसे ऊपर जो है वो 9.97 मिलियन के साथ चल रहा है। भारत में शीर्ष इंटरनेट सेवा बतानी है जो प्रोवाइड कर रहा है आईएसपी।
बताओ, भारत में किसके अनुसार? भारत के अनुसार बतानी है। और ये कहां से देखी जाती है? सबसे पहले जैसे जनगणना लोगों को से देखी जाती है, जनगणना का लगाया जाता है ना आसार, इस तरीके से नेट को भी किस तरीके से देखा जाता है? उनके ग्राहकों के आधार पर देखा जाता है कि सबसे ज्यादा लोग क्या यूज कर रहे हैं। जैसे मैं आपसे इससे पहले एक क्वेश्चन करता हूं छोटा सा, आप मुझे बताएंगे आपके अनुसार आपको क्या लगता है कि भारत में जितने भी लोग हैं, जितने भी भारत में लोग हैं वो सबसे ज्यादा किस चीज की सिम को यूज कर रहे होंगे? जियो, एयरटेल, आइडिया, वोडाफोन, इसमें से कौन से आपके अनुसार आपको अपने आप लगाना है तो आप कैसे लगाओगे? आप अपने आसपास देखो सबसे ज्यादा एयरटेल चल रही है, एयरटेल चल रही है सबसे ज्यादा। अब भाई साहब भूल रहे हो तुम मुकेश अंबानी को, आपका भाग्य विधाता कि फ्री में नेट चलाओ, है ना, भूल गए उनके दिनों को। तो सबसे ऊपर जो चल रही है वो चल रही है जियो। हाँ जियो, जीतू भाटी बहुत बढ़िया, जीतू को याद है फ्री में नेट चलाया ना इनने, जीतू ने, बहुत सारे बच्चों ने तो फ्री में नेट चलाया होगा जियो का। हाँ तो इसी तरीके से हम नेट की भी किस तरीके से बता पाते हैं, ग्राहकों के आधार पर बता पाते हैं कौन सी चल रही है। तो भैया भारत में सबसे बढ़िया चल रही है B S N L, B S N L चल रही है। नेट भी जियो, ये ये है वायरलेस, वायर वाले हैं, उसमें भी जियो ही है। चलो तो यहाँ ऑप्शन में आपको दे रखा है ना बीएसएनएल, तो मैंने बीएसएनएल बता दिया। यदि आपको ऑप्शन में मिल जाता है जियो लाला जिंगा लाला, तो भैया जियो लगा के लेके आ जाना, है ना, जियो लगा लेना। अब यहाँ पे मुझे जियो तो मिला नहीं है, जियो ऑप्शन में नहीं है, हाँ जियो ऑप्शन में नहीं है, इसलिए तो मैंने बीएसएनएल बता दिया। आपको ऑप्शंस के हिसाब से चल रहा है। अब उसने बोला होता, अब इसके हिसाब से ऑप्शन में सबसे पहले तो हमें बीएसएनएल ही दिखाई दे रही है ना मेरे भाई, जियो होती तो जियो हम लगा देते। उसके बाद पंडित जी रिलायंस, रिलायंस तो कब की गई घर, अब तो जियो आ गई मार्केट में। इकोनॉमिक्स भी पढ़ रहे हो ना मार्केट से आधा ही मेरे भाई, इकोनॉमिक्स भी पढ़ रहे ना, कई कम से कम बता रहा हूँ भाई दो तीन क्वेश्चन तो फंसने ही फंसने हैं इकोनॉमिक्स के, तो इकोनॉमिक्स भी पढ़ते रहो। टेलनेट एक क्या है बताओ भैया, बताओ भैया क्या है? जियो ऑप्शन में नहीं है, हाँ जी ऑप्शन में नहीं है जियो। ये एसएससी टेन प्लस टू दो हजार बारह में आया हुआ है, लगभग इसे आठ साल हो गई हैं, अभी तक आया नहीं है, तो अब की बार आ सकता है ना। हाँ सर्च इंजन है, बहुत बढ़िया भैया। क्या है ये टेलनेट एक क्या है मेरे भाई?
प्रोटोकॉल है भाई मेरे, क्या है ये? एक प्रोटोकॉल है। आईपी इंटरनेट पर रिपोर्ट कंप्यूटर के कनेक्शन की अनुमति, अनुमति देता है। जैसे आईपी एड्रेस की मैं बात करूं, आईपी एड्रेस देखो आपके फोन का, आपके फोन में वो होता है, फोन के पीछे नहीं लिखा रहता, क्या कहते हैं उसे, जो 15 डिजिट का नंबर होता है पीछे, MI number, EMI number, EMI number होता है ना। इसी तरीके से नेट के लिए आईपी एड्रेस होता है, है ना। नेट के लिए क्या होता है? आईपी एड्रेस होता है। नेट के लिए आईपी एड्रेस होता है। जिस तरीके से फोन के पीछे ईएमआई नंबर होता है ना, कि उससे हम पता लगा सकते हैं किसके पास है हमारा फोन। हाँ जी, इसी तरीके से इसमें एक आईपी एड्रेस होता है, उसके थ्रू हम पता लगा सकते हैं कि यूजर्स कितने हैं। डी ओ डी बी सी का पूरा नाम बताइए भाई। O D B C, O D B C का पूरा नाम बताओ, देखते हैं कौन बताता है। आई एम आई, हाँ जी वही I E M I. I M I की फुल फॉर्म बताओगे क्या? चलो आई एम आई की फुल फॉर्म बताओ, आई ई एम आई की फुल फॉर्म बताओ, बताओ फटाफट से। आई ई एम आई की फुल फॉर्म बताओ, कौन बताएगा जल्दी से बताओ भाई। आई ई एम आई की फुल फॉर्म बताओ भैया। आई ई एम आई की फुल फॉर्म क्या होती है बताओ भैया। आई ई एम आई की फुल फॉर्म पता है किसी को? बता दो जिसको पता हो। इसकी दो फुल फॉर्म होती है। आई ई एम आई क्या होता है? आई ई एम आई होता है शायद। हम्म बताओ भैया। O B O D B S की बता दो फटाफट से, और इसकी फुल फॉर्म फटाफट से मुझे कमेंट कर देना, जब वीडियो एंड हो जाए ना इसकी कमेंट कर देना, ठीक है। जिसकी सही होगी उसको हम दिल दे देंगे, ठीक है, स्टार वाला दिल दे देंगे। बताओ इतने इसकी बताओ। O D B C open database connectivity, यानी कि ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, ओपन डाटाबेस कनेक्टिविटी इसका सही जवाब हो जाएगा। चलें भाई अगले क्वेश्चन की तरफ चलें। हाँ जी, हमारे गुरुदेव ने बता दी। अच्छा जी, चलो, इंटरनेशनल इक्विपमेंट मोबाइल IEMI, हाँ जी पक्का गुरुजी, हाँ जी गुरुजी पक्का, लेकिन बतानी कब है, जब वीडियो खत्म हो जाएगी तब बतानी है। ALU और कंट्रोल सेक्शन दोनों में एक विशेष उद्देश्य स्टोरेज होता है, बताइए क्या कहलाता है वो स्टोरेज? जैसे आपके फोन में क्या होता है, एक स्टोरेज होता है, एक स्टोरेज होता है आप सभी के फोन में, आठ जीबी दस जीबी जो भी हो, एक सौ अट्ठाईस जीबी, अपने अपने फोन का मत बताने लगना भाई, बस मेरी सुन लेना मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। एक स्टोरेज होता है, इसी तरीके से ALU और कंट्रोल सेक्शन में दोनों में एक विशेष उद्देश्य होता है, बताइए क्या है उस स्टोर का, बता दीजिए क्या है भैया, क्या कहते हैं उस स्टोर को? ऑप्शन ए अंकित, ठीक है भाई, और बताओ, सब बताया करो तभी भाई मजा आया करेगा, सब बताओगे तो। ये एक स्टोरेज होता है, क्या होता है? रजिस्टर, एक रजिस्टर होता है, ये एक स्टोरेज होता है। मैं बात करूं तो किसका, सीपीयू में एक छोटे, जैसे सीपीयू रहता है ना, सीपीयू में ही एक छोटे से भाग में ये सब कामों को क्या कर लेते हैं, स्टोर कर लेते हैं। एक ये भाई इसका ये क्या चक्कर भाई, ए ही दे देते बस। अगला देखो, असेंबली भाषा को मशीनरी भाषा में बदलने वाले ट्रांसलेटर को क्या कहते हैं? ट्रांसलेटर तो आप जानते ही हो ना, जो एक चीज को दूसरी चीज में परिवर्तन कर लेता है उसको हम क्या बोलते हैं, ट्रांसलेटर बोलते हैं उसको, है ना। हाँ, ट्रांसलेटर बोलते हैं जो एक चीज को दूसरी चीज में ट्रांसफर कर देता है। जैसे आप इंग्लिश को हिंदी में ट्रांसफर करने के लिए गूगल का यूज करते हो। जैस्मीन भाटी काफी दिन बाद आई हैं, बहुत बढ़िया, ऐसे ही लेट लेट आया करो, है ना। बताओ भैया क्या है ये, मैं जानता हूं सभी के जवाब इसके सही होंगे भाई। ऑप्शन नंबर ए, इसके सभी के जवाब सही आने चाहिए, जिसका गलत आ रहा है वो समझ जाओ फिर आगे की बात को मेरी को, ठीक है। हाँ ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया आ गया भाई, ये क्वेश्चन बहुत बढ़िया आ गया। इसमें दो क्वेश्चन है, एक क्वेश्चन तो आपकी स्क्रीन पर दिख रहा है, दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा, आपको जवाब देना है कमेंट में वीडियो के अंत में। ये तो है भारत का सुपर कंप्यूटर परम कहां स्थित है भाई? दूसरा क्वेश्चन पता है ना? हाँ जी, दूसरा है विश्व का भैया मेरे, आपको विश्व का बता के कमेंट करना है, लेकिन यहां पे आंसर देना है भारत का सुपर कंप्यूटर परम कहां पर स्थित है, कहां पर रहता है परम? पता है किसी को कहां रहता है परम? पूजा नागर बहुत बढ़िया, शीतल बहुत अच्छी।
बता दो भैया, भारत का सुपर कंप्यूटर परम कहां पर रहता भाई, किसके घर के और उधर रहता है कोई? जो परम कंप्यूटर है ना, ये पुणे में रहता भाई, ये रहता है विराट कोहली ओ एम एस धोनी के उधर पुणे में खेले हैं जब पुणे की तरफ से। हाँ बता दो। अगला क्वेश्चन भैया आपकी स्क्रीन पर बहुत तगड़ा क्वेश्चन है, जो इसका जवाब देगा उसे hundred percent, hundred percent, hundred percent रात को पढ़ना पड़ेगा। जो इसका सही जवाब देगा उसको पूरी रात ना कम से कम पांच घंटे पढ़ने पड़ेंगे, दस बजे से दो बजे तक पढ़ना ही पड़ेगा। बताओ भैया जवाब। इसका जवाब जो भी सही देगा उसको आज रात दस बजे से लेकर आज रात के दो बजे तक पढ़ना पड़ेगा। अब दो कौन देता है इसका सही जवाब? आर डी बी एम एस। क्या बेटा आर डी बी एम एस का फुल फॉर्म बता दो भाई। शिवानी रात को पढ़ना पड़ेगा, सही जवाब निकला तो। जितने भी ये बी देने वाले हैं ना, विकास पढ़ने के लिए तैयार हो जाओ, पूजा रात को पढ़ने के लिए तैयार हो जाओ, जीतू रेड्डी भाई, तो इसका जवाब हो जाएगा बी। आपको अब रात में पढ़ना पड़ेगा भाई, जिसने भी बी दिया है ना भाई उन्हें रात को पढ़ना पड़ेगा, कम से कम दस बजे से लेकर दो बजे तक पढ़ना पड़ेगा, मजे आ जाएंगे। कोई बात नहीं पूजा, हाँ फिर ठीक है, फिर तो ठीक है, कोई बात नहीं है, तो फिर तो कोई दिक्कत ना आ रही, फिर तो कोई दिक्कत ना आ रही। चलो छोटी सी कुछ आपकी फुल फॉर्म है, आपकी स्क्रीन पर दिख रही है, डेली आपको ये फुल फॉर्म मैं करा दूंगा। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, डेली दस आपको फुल फॉर्म कराऊंगा आपको डेली। बट आप पढ़ाओगे शिवानी ऐसा ना, ऐसा ना, ऐसा मत क्या करो, ये, ये कहते ना ऐसी बात ना। स्क्रीनशॉट ले लो भाई इसका, हाँ स्क्रीनशॉट ले लो, उसके बाद में इसे हम पढ़ते हैं। सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है मैं उन्हीं को लेता रहूँगा, आपको कराता रहूँगा। डेली दस याद करनी है, हम याद करना शुरू करते हैं। सभी विद्यार्थी झूठ नहीं बोलेगा कोई भी, अपने आप को जैसे कहते हैं ना क्लास में बैठ के आप पढ़ते हो ना, जैसे मैंने ये उठा लिया, क्या क्या उठा लूं, सीडी उठा लिया, कॉम्पैक्ट डिस्क उठा लिया, तो सभी मन में कम से कम चार बार बोलेंगे compact disc, compact disc, compact disc, compact disc, compact disc, इस तरीके से। आवाज कैसे चेंज हो गई भाई तुम्हारी, थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, फीवर फीवर से हो रहे हैं थोड़े से, बस हमारा आवाज सी चेंज सी हो रही है। चलो किसी को तो पता लगा कि फीवर हो रहा भैया, है ना। चलो बेटा बताओ, थोड़ी सी स्क्रीनशॉट ले गए ना, याद कर लिया मेरे भाई, ठीक है। अब देखो आपको ईमानदारी से क्या सभी रेडी हैं, एक बार मुझे ओके का मैसेज करेंगे सभी विद्यार्थी। चलो पांच बार छोड़ो, पांच बार कहोगे तो मम्मी नहीं कहेंगे पता ना क्या क्या कहते जा रहे हैं, समझ में ना आ रही। तीन बार रिवाइज करना एक ही नाम को, बता दो एक बार रेडी हो सब, मुझे फटाफट से जल्दी से कमेंट करो, जल्दी कमेंट करो, जल्दी जल्दी, अरे जल्दी कर दो रे लाला, जल्दी कर दो रे। रेडी, बहुत बढ़िया। कम से कम दो बार पढ़ना दिवेश, दिवेश दो बार पढ़ना कम से कम। तो शुरू करें, शुरू करें, मेरे साथ साथ पढ़ोगे क्या? चलो पढ़ो। A D C, A D C याद करो माइंड में ध्यान से। ए डी सी को बोलते हैं एनालॉग डिजिटल कन्वर्टर। क्या बोलते हैं? इन्वर्टर मत पढ़ना, कन्वर्टर पढ़ना, ठीक है। अब मन में दो दो बार बोल लो अपने अपने में, फटाफट से बोलो, फटाफट से। एडीसी को क्या बोलते हैं जल्दी से बताओ। हाँ बहुत बढ़िया, यही बोलते हैं जो तुमने बताया, ठीक है। चलो एक बार और, एडीसी को क्या बोलते हैं जल्दी से बताओ, जल्दी बताओ, फटाफट से बताओ, फटाफट से। बहुत बढ़िया, यही बोलते हैं, बहुत अच्छे, मजा कर दिया। चलो अगले पे आ जाओ। एआई को कहते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। क्या बोलते हैं? Artificial intelligency. एआई को क्या बोलते हैं बच्चों? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। बहुत बढ़िया, एक बार और, आई ए आई को क्या बोलते हैं? आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी। अरे भैया कर भी रहे हो, मैं ही कर रहा हूं क्या? बताइए एक बार, करते रहो। चलो ऐसे ही, और लॉगरिथम लैंग्वेज, इसको क्या बोलते हैं? अर्थमेटिक लॉजिकल यूनिट। और बीएसएनएल को क्या बोलते हैं? भारत संचार निगम लिमिटेड। सीएडी को क्या बोलते हैं? Computer aided design. फटाफट से एक बार सभी रिवाइज करो, फटाफट से सभी रिवाइज करो, जल्दी से करो भाई। पारुल पाल आगे मत पढ़ो, डब्ल्यू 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 हो चुका है बेटा, ऐसे मत करो। जल्दी से एक बार सभी जब रिवीजन हो जाए ना आपका, यहां तक, कहां तक, सीएडी तक हो जाए तो मुझे बता देना, फिर मैं आगे की दो तीन कराते हैं, फिर चलते हैं खाना खाने, और खाना खाने के बाद चलते हैं पढ़ने। आज पढ़ेंगे दस बजे से कम से कम दो बजे तक पढ़ेंगे भाई आज, ठीक है। चलो सीडी को बोलते हैं कॉम्पैक्ट डिस्क, सीडी रोम को बोलते हैं compact disc read only memory, compact disc read only memory, C D R W को बोलते हैं compact disc read and write. हैं?
चलो भैया सबने एक एक बार रिवीजन कर लिया। भैया आ गए क्या? ए करेक्ट, अरे तो सारी करेक्ट हैं, हमें कौन सा ए करेक्ट बताना। चलो भैया ठीक है, आज की क्लास को यहीं पे विराम देते हैं, कंप्यूटर की क्लास को। सबसे पहले मुझे बता दो आज की क्लास कैसी लगी, मजा आया कि नहीं आया? कल क्लास में आओगे कंप्यूटर की में क्या भाग जाओगे, एक ही दिन में होशियार होगे? मैं सोच रहा हूँ लगातार चैप्टर वाइज क्लास ली जाए, चैप्टर वाइज क्लास ली जाए और हर चैप्टर के साथ ही साथ एमसीक्यू कराए, साथ के साथ एमसीक्यू कराए जाएं। बताओ भाई, सबसे पहले बताओ अरे कैसी लगी क्लास, कैसी लगी क्लास? पता ना अरुण भाई का आंसर दे रही है, मेरी भी ना समझ में आ रहा। भाई तीन ही सही है हमारे तो, मस्त आएंगे, बहुत बढ़िया। हाँ भाई ईमानदारी से जवाब देना जीतू भाई, I like it, I like it, I like it. देखो पारुल अब भी आंसर दे रही है, मुझे तो लग रहा है पारुल की वीडियो पीछे चल रही है, है ना। चलो भैया आज की क्लास कैसी रही इसका मुझे फटाफट से कमेंट कर देना, और आपके स्कोर कार्ड में क्या-क्या नंबर आए हैं, जिसके सबसे ज्यादा नंबर आएंगे कल उसका नाम, कल उसका नाम, कल उसका नाम बोर्ड पर लिखा जाएगा। कल क्लास नहीं यार, एमसीक्यू की क्लास होगी ना तो फिर तो यहीं पे होगी, डेस्कटॉप पे ही। ठीक है भाई, मेरे जीरो है, अरे भाई तभी तो तुम हीरो हो। मस्त लगी शीतल, कल भी आ जाना भाई, कल भी क्लास होगी कंप्यूटर की। ठीक है, bye bye, tata, take care. हमें तो कुछ भी ना आता था, कोई बात ना, सीख जाओगे। कैसे होगी ना आता था तो सीखोगे ना का। चले भाई क्लास को खत्म करते हैं, फिर आप हाँ।